तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जल्द ही लॉंच होने वाले दो नए फोन ओपो F7 और वीवो V9 के बारे में तो देखते रहें आगे नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अबनीप और आप देख रहे हैं टेक रोजाना जहां हम बात करते हैं उस टेकनलोजी की जिसे हम यूज करते हैं रोजाना तो अभी जल्द ही दो नए फोन लॉंच होने वाले हैं अपने इंडियन मार्केट में वीवो V9 और ओपो F7 तो आएए बात करते हैं दोनों ही फोन के स्पेसिफिकेशन के बारे में और उनके डिजाइन के बारे में तो अब ये perfect shot, perfect view के पीछे का reason क्या हो सकता है? उसका reason बहुत ही simple है, Vivo V9 के लिए जो अब नए brand ambassador है, वो होने वाले हैं हमारे industry के Mr. Perfectionist याने की Mr. Aamir Khan. तो अब Aamir Khan को अगर लिया है, तो सब कुछ perfect तो होना ही चाहिए, इसके लिए perfect shot, perfect view. तो आईए अब डालते हैं नजर इसके specifications पर. तो Vivo V9 में, front में हमें मिलेगा एक 6.3 इंच का full HD plus display, उसके बाद पीछे की तरफ हमें मिलेगा एक dual camera setup, जिसके अंदर मिलेगा 16 megapixel प्लस 5 megapixel का एक camera setup, जिसके द्वारा हमें एक bokeh photo effect भी मिल जाएगा. साथ ही हमें पीछे की तरफ मिलने वाला है fingerprint scanner, और यह जो phone है यह आएगा एक metal uni body design के साथ में. Front की तरफ जो है इसमें हमें मिलने वाला है, इसका जो सबसे बड़ा USB है, वो है 24 megapixel का front facing camera. जी हाँ, इस phone को आप जानते हैं, वीवो के जो phones सेल्फी के ओपर ज्यादा concentrate करते हैं, तो इसके अंदर भी वही same trend चलने वाला है, front में हमें 24 megapixel का F2.0 aperture वाला camera मिलेगा. बात करें इस pricing की, तो pricing तक्रीबन जो है 25,000 के आसपास की इसकी pricing होनी चाहिए. और internals के अंदर इसमें हमें मिलेगा, Snapdragon 626 chipset, 4GB की RAM, 64GB का internal storage, शायद 6GB RAM का एक और variant भी हमें मिलेगा, इसमें हमें मिल जाएगा Android 8.0 latest Oreo update. तो ये तो हुई बात Vivo V9 की. अब बात करते हैं, OPPO F7 की. तो OPPO F7 जो है, वो लांच होने वाला है 26th March को, और इसकी जो marketing है, वो कर रहे हैं हमारे Indian Cricket Team के काफी players, इसके अंदर है Virat Kohli, Rohit Sharma, R. Ashwin और Hardik Pandya. तो ये चारो ही players जो हैं, ये कर रहे हैं इसकी marketing. और इसके अंदर भी front में हमें मिलेगी एक 6.23 इंच की Full HD Plus Display वाली screen. और पीछे की तरफ इसमें हमें मिलेगा एक सिंगल कैमरा, जो की होगा एक 16 Megapixel का F2.0 aperture का कैमरा, और साथ ही होगा पीछे की तरफ इसमें एक fingerprint scanner. और बात करें, फ्रेंट में तो इसमें भी हमें फ्रेंट में मिलने वाला एक 25 Megapixel का selfie shooter. तो इस OPPO का phone जो है, उसके अंदर भी main concentration selfie के उपर किया गया है. तो इसका जो ये 25 Megapixel का selfie camera है, इसके साथ में OPPO ने इसमें इंटिग्रेट किये काफी सारे AI के features भी, काफी तरह के beauty modes और काफी AI features इसमें हमें साथ में मिलने वाले हैं. और इसके अंदर हमें मिलेगा एक Mediatek का Helio P60 चिपसेट, जो की अल्मोस्ट उसी तरह का specification है, जैसा की Snapdragon 625 या 626 में हमें मिलता है. और इसमें भी हमें मिलेगा 4GB का RAM, 64GB की storage. तो F7 के अंदर हमें single camera मिलने वाला है, जबकि V9 के अंदर हमें dual camera मिलने वाला है, पीछे की तरफ और आगे की तरफ दोनों ही phones के अंदर हमें मिलने वाले हैं, 24 और 25 मेगा पिक्सल के काफी strong camera selfie के लिए. तो बस दोस्तों यही था एक quick update आपके साथ share करने के लिए, मुझे उमीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर पसंद आया है, तो इसे जरू से like कीजेगा, आपकी family और friends के साथ share कीजेगा, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो अभी कर ल